में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। AB Phylline Capsule को दमा के लक्षणों और क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर, फेफड़ों में विकार जिसमें फेफड़ों में हवा का प्रवाह अवरुद्ध होता है, के इलाज और रोकथाम के लिए उपयोग किया जाता है। यह वायुमार्ग की मांसपेशियों को आराम देने में मदद करता है, जिससे वो चौड़ा हो जाता है और सांस लेना आसान बनाता है। AB Phylline Capsule को शाम में भोजन के साथ लिया जा सकता है, लेकिन सबसे अधिक लाभ पाने के लिए हर दिन इसे एक ही समय पर लें। Dose और कितनी बार आपको इसकी ज़रूरत है, यह इस बात पर निर्भर करते हैं कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं। आपका डॉक्टर यह तय करेगा कि आपको अपने लक्षणों में सुधार करने के लिए कितनी आवश्यकता है। आपको जब तक इस दवा को लेने के दिशानिर्देश मिले हों, तब तक इस दवा को लें। एक भी खुराक न भूलें। अगर आप कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो जैसे ही आपको याद आए उसे ले लें, या बेहतर होगा कि छूटी हुई खुराक को छोड़ दें और नियमित खुराक लेना जारी रखें। यह तुरंत काम नहीं करता है या पहले से शुरू हो चुकी सांस की समस्या को ठीक नहीं करता है, इसलिए आपातकालीन स्थिति के लिए हमेशा अपने साथ मेडिकल इन्हेलर रखें। इस दवा के सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, सिर दर्द, उल्टी और पेट में गड़बड़ी या बेचैनी शामिल हैं। अगर आप इनसे परेशान हैं या स्थिति गंभीर होती जा रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। उन्हें कम करने या रोकने के तरीके हो सकते हैं। आमतौर पर इलाज के दौरान शराब न पीने या धूम्रपान न करने की सलाह दी जाती है। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको किडनी या लिवर की कोई बीमारी या हृदय से संबंधित कोई समस्या है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो इलाज शुरू करने से पहले डॉक्टर को सूचित करें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए वेबसाइट के लिंक पर जाकर आप इस दवा के बारे में और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है इस दवा के विषय में तो आप comment में बता सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही और दवाइयों की जानकारी के videos देखना पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।